नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UP triple S C pet exam 16 October 2022 shift first का पेपर सॉल्व करेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से मिलाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हिंदी का एक अनुच्छेद दिया गया है, इस अनुच्छेद पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है सबसे पहले उसे देखेंगे। आप लोग आंसर को मिलाते हुए चलिए। पहला प्रश्न पूछा गया है अनुच्छेद के आधार पर, आज की युवा पीढ़ी में मादक पदार्थों के प्रयोग की लत पड़ रही है, दिए गए कारणों में से इस लत का कौन सा कारण उचित नहीं लगता? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ए ऑप्शन, परिवार का धनी होना और बच्चों को अनियंत्रित जेब खर्च मिलना। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपकी दृष्टि में मादक द्रव्यों का सेवन करने वाले बच्चों के लिए सबसे ज्यादा कौन दोषी है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों बी ऑप्शन, बच्चों के मित्र, संगत का प्रभाव पड़ता है। भारत के अनेक राज्यों में युवा वर्ग में इन नशीली वस्तुओं का प्रयोग बढ़ता जा रहा है, इसके पीछे सबसे प्रबल कारण कौन सा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी ऑप्शन, राज्य सरकारें अपने राज्य में नशीली वस्तुओं के उत्पादन और प्रयोग को रोकने में समर्थ नहीं है और इसी कारण से नशे की प्रवृत्ति बढ़ रही है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मादक द्रव्यों की लत पड़ने के बाद युवकों में कौन सी प्रवृत्ति प्रमुखता से दिखाई देती है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन, 1 3 4। पहला है अनुशासनहीनता और हिंसा में शामिल होना, तीसरा है मानसिक संतुलन खो देना, चौथा है चोरी करने की आदत। ये सभी प्रवृत्ति मादक द्रव्यों की लत पड़ने के बाद युवकों में दिखाई पड़ती है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। मादक पदार्थों का सेवन करने वाले युवाओं को किस बीमारी का खतरा होता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यह सभी शारीरिक अक्षमता, पागलपन और सुसुप्ति, एचआईवी और एड्स, मानसिक असंतुलन, ये सभी बीमारी का खतरा होता है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों फिर से अनुच्छेद दिया गया है, तो चलिए इस अनुच्छेद पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसे सॉल्व करते हैं। प्रश्न पूछा गया है, अनुच्छेद के आधार पर बताइए कि दीर्घकालीन लक्ष्यों को पाने के लिए निवेश के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य अशुद्ध है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहला लिखा है दीर्घकालीन लक्ष्यों की प्राप्ति लघु बचत द्वारा ही संभव हो सकती है, तो यह अशुद्ध है। और तीसरा देखिए, दीर्घकालीन लक्ष्यों की प्राप्ति संभव नहीं है क्योंकि दीर्घकालीन निवेश में धन हानि का जोखिम होता है, यह भी अशुद्ध है। चौथा है, बचत निवेश की तुलना में ज़्यादा अच्छी है क्योंकि निवेश में जोखिम शामिल है जो गांठ के पैसे को भी ले जाएगा, तो यह भी अशुद्ध है। 1 3 4, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, 1 3 4 अशुद्ध है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से बताइए कि कौन सा विकल्प निवेश का उदाहरण नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सेविंग बैंक खाते में रखा धन। आगे बढ़ते हैं, अनुच्छेद के आधार पर बताइए कि निम्नलिखित में निवेश की कौन सी सही विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन, पहला और चौथा। पहला है निवेश से दीर्घकालिक आर्थिक लक्ष्य प्राप्त किए जा सकते हैं, यह सही विशेषता है।
निवेश में ऊंचे रिटर्न की संभावना के साथ रिस्क भी रहता है, यह भी सही है। तो यहाँ पर पहला और चौथा सही है। अगला प्रश्न है, रमेश ने पाँच हजार रुपए के शेयर खरीदे, इस आधार पर निम्नलिखित में से कौन से विकल्प सही हैं? तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, दो और चार। दो में क्या है, रमेश की यह बचत जोखिम वाली है, यह सही है दोस्तों। और चौथा है शेयर खरीदना निवेश है, तो यह भी आपका सही है। दो और चार सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से बताइए कि कौन सा विकल्प निवेश का उदाहरण है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, सोने के गहने खरीदना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से दोस्तों ग्राफ शुरू है, तो ग्राफ पर जो प्रश्न पूछा गया है चलिए उसे देखते हैं। ग्राफ पर आधारित पहला प्रश्न पूछा गया है, 2012 से 2013 तक स्कूल की संख्या में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी हुई? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, एक दशमलव सात प्रतिशत। आप लोग आंसर मिलाते हुए चलिए नेक्स्ट क्लास में इसे डिटेल में सॉल्व करेंगे। 2014 के दौरान स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों की संख्या क्या थी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों इकतीस सौ पचास। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में स्कूल छोड़ने वाले छात्रों की संख्या में प्रतिशत वृद्धि या गिरावट अधिकतम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन 2012। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, 2013 में स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों की संख्या 2016 में स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों की संख्या का कितने प्रतिशत थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन तिरानवे दशमलव सात पाँच प्रतिशत। अगला प्रश्न है, दी गई अवधि के दौरान किसी भी वर्ष में स्कूल में शामिल होने वाले छात्रों की न्यूनतम संख्या का स्कूल छोड़ने वाले छात्रों की अधिकतम संख्या से अनुपात कितना है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सात अनुपाते दस। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से दोस्तों दंड आलेख है, तो चलिए इस पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसे देखते हैं। प्रश्न पूछा गया है 2003 से 2004 तक मोबाइल के उत्पादन में लगभग प्रतिशत गिरावट कितनी थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों तेईस प्रतिशत। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है 2005 और 2006 का औसत उत्पादन निम्नलिखित में से किस वर्ष के युग्म के औसत उत्पादन के ठीक बराबर था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन 2002 और 2007। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दिए गए कितने वर्षों में मोबाइल का उत्पादन दिए गए वर्षों के औसत उत्पादन से अधिक था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन चार। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2001 की तुलना में 2008 में मोबाइल के उत्पादन में अनुमानित प्रतिशत वृद्धि कितनी थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन एक सौ तिरासी दशमलव तीन तीन प्रतिशत। अगला प्रश्न है, पिछले वर्ष की तुलना में किस वर्ष उत्पादन में प्रतिशत वृद्धि सबसे अधिक थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन 2002 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से दोस्तों तालिका दिया गया है, तो तालिका पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है चलिए उसे देखते हैं। यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, यदि लेखा विभाग में कंपनी ई के 60% कर्मचारियों के पास एमबीए की डिग्री है, और अनुसंधान विभाग में उसी कंपनी के 40% कर्मचारियों के पास एमबीए की डिग्री है, तो कंपनी ई में कितने कर्मचारियों के पास एमबीए की डिग्री है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ए ऑप्शन 77। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। कंपनी ए और सी दोनों के लेखा विभाग में कार्यरत कुल पुरुष कर्मचारियों का कंपनी बी और डी दोनों के अनुसंधान विभाग में कार्यरत कुल महिला कर्मचारियों से अनुपात कितना है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन 208 अनुपाते 115, 208 अनुपाते 115। अगला प्रश्न है, सभी कंपनियों कंपनी डी को छोड़कर में लेखा विभाग की महिला कर्मचारियों की कुल मिलाकर संख्या और सभी कंपनियों में अनुसंधान विभाग के पुरुष कर्मचारियों की कुल मिलाकर संख्या के बीच का अंतर कितना है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन 138। यहाँ पर आपका 138 राइट है। अगला प्रश्न है, लेखा विभाग में कंपनी बी की महिला कर्मचारियों की संख्या का अनुसंधान विभाग में कंपनी सी के पुरुष कर्मचारियों की संख्या से अनुपात कितना है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन पैंतीस अनुपाते ग्यारह। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंपनी ए के लेखा कर्मचारियों की कुल संख्या कंपनी ई के अनुसंधान कर्मचारियों की कुल संख्या से लगभग कितने प्रतिशत अधिक है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन दो सौ चौंतीस दशमलव दो नौ प्रतिशत। ए ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से दोस्तों फिर से तालिका दिया गया है, तो चलिए इस पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसे सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, यदि राज्य सी के लिए गरीबी रेखा से ऊपर आने वाले पुरुषों की जनसंख्या 1.5 मिलियन है तो राज्य सी की कुल जनसंख्या कितनी है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन 5 मिलियन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य डी में गरीबी रेखा से ऊपर आने वाली महिलाओं की संख्या क्या होगी यदि यह ज्ञात हो कि राज्य डी की जनसंख्या 7 मिलियन है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन 2.4 मिलियन। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। आप लोग सभी प्रश्नों को अच्छे से मिलाते हुए चलिए, इन सभी प्रश्नों को नेक्स्ट क्लास में डिटेल में सॉल्व करेंगे। यदि राज्य सी की कुल जनसंख्या 4 मिलियन है तो राज्य सी में गरीबी रेखा से ऊपर आने वाली महिलाओं की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन 1.8 मिलियन। अगला प्रश्न है, राज्य ए के लिए गरीबी रेखा से ऊपर आने वाले पुरुषों की लगभग जनसंख्या क्या होगी यदि राज्य ए के लिए गरीबी रेखा से ऊपर आने वाली महिलाएं 1.8 मिलियन है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि राज्य बी के लिए गरीबी रेखा से नीचे के पुरुषों की जनसंख्या 2.4 मिलियन और राज्य ई के लिए 6 मिलियन है तो राज्यों बी और ई की कुल जनसंख्या अनुपात में है, तो यहाँ पर अनुपात एक अनुपात दो होगा। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी नई राजधानी थी जो थानेसर से स्थानांतरित हुई थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन कन्नौज।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सेना की ताकत छापामार या गुरिल्ला रणनीति थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों मराठा, सी ऑप्शन आपका राइट है। आप लोग आंसर मिलाते हुए चलिए। हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल की कांस्य प्रतिमा बनाने के लिए किस तकनीक का इस्तेमाल किया गया था? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन, मोम लोपी ढलाई। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध को ज्ञान किस नदी के तट पर प्राप्त हुआ था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन, निरंजना नदी के तट पर ज्ञान प्राप्त हुआ था गौतम बुद्ध को, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे स्वदेशी आंदोलन का प्रमुख कारण माना जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन, बंगाल को विभाजित करने का निर्णय। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश ने निम्नलिखित में से किस भाषा को भारतीय समाज में प्रस्तुत करने की उत्सुकता दिखाई थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन, संस्कृत। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, पूर्ण स्वराज की मांग करने वाले प्रथम कार्यकर्ता का नाम लिखिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों D option Hasrat Mohani, D option आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ए ऑप्शन, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, खिलाफत मुद्दे को उठाने के महात्मा गांधी के निर्णय के पीछे मुख्य कारण था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन, हिंदुओं और मुसलमानों के बीच अधिक एकता लाने के लिए। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों में ब्रिटिश सरकार के अंतिम अधिकार का एक उदाहरण कौन सा था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, प्रांतीय स्तर पर द्वैध शासन का उन्मूलन। अगला प्रश्न है, विश्व को कितने प्रमुख काल क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, कितने टाइम जोन में विभाजित किया गया है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन 24। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है? तो रुग्णता दोस्तों ये जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो लक्षद्वीप की राजधानी दोस्तों कवरत्ती है, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर दिन और रात के तापमान में व्यापक अंतर पाया जा सकता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, थार मरुस्थल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें व्यक्तियों या व्यक्तियों के समूह के स्वामित्व वाले व्यवसाय शामिल हैं? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन, निजी क्षेत्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उस जंगल का नाम बताइए जिसे पृथ्वी ग्रह के फेफड़े के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अमेजन वर्षावन को पृथ्वी के फेफड़े के रूप में जाना जाता है, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्थिरता के साथ विकास के उद्देश्य से निम्नलिखित में से कौन सी पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों चौथी पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी, सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ में नई आर्थिक नीति के तहत उदारीकरण और निजीकरण की पहल का प्राथमिक परिणाम निम्नलिखित में से कौन सा था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों वैश्वीकरण, बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है? तो एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने बैंकों के राष्ट्रीयकरण के लिए शर्तें निर्धारित की? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, बैंकिंग कंपनियां उपक्रमों का अधिग्रहण और हस्तांतरण अधिनियम 1970। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में कौन सा अधिकार शामिल है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, वाक और अभिव्यक्ति स्वातंत्र का अधिकार शामिल है अनुच्छेद 19 में, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, संसदीय प्रणाली में कार्यपालिका किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, विधानमंडल के प्रति। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ए ऑप्शन, द्विस्तरीय सरकार, ये भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के लिए डीपीएसपी निम्नलिखित में से किस संविधान से प्रेरित थे? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन, आयरलैंड के संविधान से प्रेरित थे। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक रासायनिक अभिक्रिया नहीं है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन, पानी का भाप में रूपांतरण, ये रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। अगला प्रश्न है, पायरिया निम्न में से किसका रोग है? पायरिया दोस्तों ये मसूड़ों का रोग है, इसलिए ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। फ्लोएम एक ऊतक है जो निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? तो फ्लोएम दोस्तों ये पौधों में पाया जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत की पंचायती राज व्यवस्था में कितने स्तर होते हैं? तो तीन स्तर होते हैं। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ये सभी प्रश्न आपको पढ़ाए गए हैं क्लास में। एक हार्स पावर लगभग कितने वाट के बराबर होता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों 746 वाट के बराबर होता है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अब यहाँ से मैथ शुरू है, तो देखिए दोस्तों पहला प्रश्न है मैथ का, छः दशमलव सात तीन की घात तीन माइनस चार दशमलव तीन आठ की घात तीन। यहाँ पर हम छः दशमलव सात तीन को ए मान लेंगे तो यहाँ पर ए की घात तीन हो जाएगा, आगे माइनस है चार दशमलव तीन आठ को बी मान लेंगे तो बी की घात तीन हो जाएगा और नीचे आपका ए का स्क्वायर हो जाएगा और प्लस ए बी हो जाएगा और प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ए की घात तीन माइनस बी की घात तीन सूत्र होता है, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी होता है और दूसरे ब्रैकेट में A square plus A B plus बी स्क्वायर होता है और नीचे आपका A square plus A B plus B square पहले से ही है, तो यहाँ पर दोनों कट जाएगा, ए माइनस बी आपका बचेगा। तो यहाँ पर छः दशमलव सात तीन में हम माइनस कर देंगे चार दशमलव तीन आठ, तो यहाँ पर आपका दो दशमलव तीन पाँच आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा दो दशमलव तीन पाँच। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस का कितना प्रतिशत सात दशमलव छः है, तो यहाँ पर दोस्तों लिखेंगे सात दशमलव छः बटा उन्नीस गुणे सौ। यहाँ पर देखिए दशमलव लगा हुआ है एक अंक पर, तो इसे हम हटाएंगे दशमलव को तो छिहत्तर हो जाएगा और नीचे एक सौ नब्बे हो जाएगा। उन्नीस के बगल एक जीरो बढ़ा देंगे और गुणे सौ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, उन्नीस चौक छिहत्तर एक कैंसिल हो जाएगा, दस चौक चालीस, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, चालीस प्रतिशत आपका आंसर आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। साठ से अस्सी के बीच की सभी अभाज्य संख्याओं का औसत क्या है, तो साठ से अस्सी के बीच कौन-कौन सी अभाज्य संख्याएं होती हैं, तो इसे पहले लिखेंगे इकसठ होती हैं, प्लस इकसठ के बाद क्या होती हैं, सड़सठ होती है, सड़सठ के बाद दोस्तों इकहत्तर होती हैं, इकहत्तर के बाद क्या होती हैं, तिहत्तर होती हैं और तिहत्तर के बाद अभाज्य संख्या उन्यासी है। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों औसत निकालना है, औसत कुल संख्याओं का योग बटे उसकी संख्या होती है, तो संख्या कुल पाँच है, पाँच से भाग करेंगे। देखिए ऊपर का योग करेंगे तो आपका यहाँ पर तीन सौ इक्यावन आ जाएगा। तीन सौ इक्यावन में पाँच से हम भाग करेंगे, तीन सौ इक्यावन में पाँच से भाग करेंगे तो पाँच सते पैंतीस हो जाएगा, एक है भाग नहीं जाएगा, जीरो बढ़ाएंगे, फिर दशमलव लगाएंगे और पाँच दूनी दस, सत्तर दशमलव दो, यहाँ पर सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रूट के अंदर बारह दशमलव जीरो चार जीरो नौ माइनस रूट के अंदर एक दशमलव दो पाँच चार चार, इसका मान आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए रूट के अंदर बारह दशमलव जीरो चार और जीरो नौ जो है इसका वर्गमूल दोस्तों तीन दशमलव चार सात होता है और आगे माइनस है, माइनस लगाएंगे, रूट के अंदर एक दशमलव दो पाँच चार चार जो है इसका वर्गमूल दोस्तों एक दशमलव एक दो होता है और इसमें माइनस कर देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा दो दशमलव तीन पाँच, दो दशमलव तीन पाँच, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा दो दशमलव तीन पाँच। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एसिड कार बैटरी में प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन सल्फ्यूरिक एसिड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न सबसे बड़ा है? चारों विकल्पों में कौन सा भिन्न सबसे बड़ा है? तो यहाँ पर दोस्तों ए ऑप्शन ही आपका सबसे बड़ा है, सात बटा आठ। सबको दोस्तों दशमलव में बनाएंगे, भाग करके पहले दशमलव में बनाएंगे तो यहाँ पर आपका सात बटा आठ सबसे बड़ा भिन्न होगा। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, खाक में मिलना मुहावरे का अर्थ है। इसका अर्थ होता है दोस्तों सब कुछ नष्ट हो जाना। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अनिल का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो अनिल का पर्यायवाची दोस्तों पवन होता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, गुप्त का विलोम शब्द क्या है? गुप्त का विलोम दोस्तों प्रकट होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सद्भावना का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका संधि विच्छेद दोस्तों सत धन भावना होगा, ए ऑप्शन आपका राइट है। श्वेत और स्वेद का अर्थ है, श्वेत का अर्थ सफेद और स्वेद का अर्थ पसीना होता है, इसलिए बी ऑप्शन सफेद और पसीना राइट हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों इंग्लिश का पैसेज शुरू है, तो चलिए इस पैसेज पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसे सॉल्व करते हैं। पैसेज के आधार पर पहला प्रश्न पूछा गया है, Elizabeth was suffering from asthma, यहाँ पर अस्थमा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Elizabeth new neighbour lived down stairs, यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट है, डाउन स्टेयर्स। चलिए अगला प्रश्न है, give one word substitute for the following, one who sells articles at public sales, इसे दोस्तों ऑक्शनियर कहते हैं, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। Choose the correct synonym exile, exile का साइनानिम आपको बताना है, तो इसका साइनानिम दोस्तों बैनिशमेंट होता है, सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, चूज द करेक्ट एंटोनिम, यहाँ पर विलोम बताना है मोर्न, मोर्न का विलोम दोस्तों जॉय होता है, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर कथन दिया गया है, पुलिस प्राधिकरण ने हाल ही में शहर में सुबह के समय चौकसी बढ़ा दी है। दूसरा है, शहर में छोटे-मोटे अपराधों की घटनाओं में काफी कमी आई है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सी ऑप्शन, कथन एक कारण है और कथन दो इसका प्रभाव है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, छह बजकर दस मिनट पर घड़ी की घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। यह सवाल दोस्तों एक फार्मूले पर लगता है। फार्मूला है मिनट बराबर दो बटा ग्यारह ब्रैकेट में आई गुणे तीस प्लस माइनस कोण। इसी फार्मूले पर यह सवाल लगेगा। यहाँ पर यम के स्थान पर मिनट के स्थान पर दस लिखना है और आई के स्थान पर छः लिखना है और सवाल को हल करेंगे तो एक सौ पच्चीस आपका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि ए को छब्बीस के रूप में कोडित किया जाता है, बी को पच्चीस के रूप में कोडित किया जाता है, सी को चौबीस के रूप में कोडित किया जाता है और जेड को एक के रूप में कोडित किया जाता है, तो मोबाइल के लिए कोड खोजें। यहाँ पर दोस्तों विपरीत युग्म में लिख रहा है, ए को छब्बीस, बी को पच्चीस, तो यहाँ पर आपको मोबाइल में भी विपरीत युग्म लिखना है। यम का विपरीत युग्म दोस्तों चौदह होता है और ओ का विपरीत युग्म बारह होता है। इसी प्रकार से आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, द अन्नामलाई रीड टेल नाम की डैमजल फ्लाई की एक नई प्रजाति की खोज किस राज्य में की गई है? तो इसका सही जवाब है केरल राज्य में की गई है। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, गोपी ने विवेक से कहा वह व्यक्ति मेरी माँ के इकलौते भाई का पिता है, गोपी उन्हें क्या कहेगी? यहाँ पर देखिए, वह व्यक्ति मेरी माँ के इकलौते भाई, माँ का इकलौता भाई मामा हुआ और मामा का पिता नाना हुआ। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। विषम चुने, यहाँ पर विषम आपको बताना है, तो तैंतीस दोस्तों क्या है, ये भाज्य संख्या है, बाकी सभी अभाज्य संख्याएं हैं। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा 33। चलिए आगे बढ़ते हैं। जागृति निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित शुभंकर है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है उपभोक्ता जागरूकता। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र में स्थित औरंगाबाद का नया नाम लिखिए। तो औरंगाबाद का नया नाम दोस्तों संभाजीनगर है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय पारंपरिक विज्ञान पर किस देश के सर्वदलीय संसदीय समूह को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? यहाँ पर आपका राइट आंसर है यूके। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, आईएनएस तरकस ने लाल सागर में नौसेना के जहाजों अलमाज के साथ एक समुद्री साझा अभ्यास का आयोजन किया है। यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों सूडान। बी ऑप्शन आपका राइट है। आईएनएस तरकस ने लाल सागर में सूडान नौसेना के जहाजों अलमाज के साथ एक समुद्री साझा अभ्यास का आयोजन किया है। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में 21 दिवसीय संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार 2022 किन देशों के बीच संपन्न हुआ? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने जुलाई 2022 में भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए भारतीय ओलंपिक संघ के साथ दीर्घकालिक साझेदारी की घोषणा की है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है Reliance Industries Limited. C option आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, टाटा पावर सोलर ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना शुरू की है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है केरल। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है बांग्लादेश। बांग्लादेश भारत के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। निम्नलिखित में से कौन सी इजराइल की राजधानी है? इजराइल की राजधानी जेरूसलेम है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, डाक कर्मयोगी पोर्टल का उद्देश्य है। डाक कर्मयोगी पोर्टल का उद्देश्य लगभग 4 लाख ग्रामीण डाक सेवकों की क्षमताओं में वृद्धि करना है। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, जुलाई 2022 में काफी बोर्ड ने काफी फसलों की जलवायु प्रतिरोधी किस्मों को विकसित करने के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों इसरो के साथ। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, किस दिन को भारतीय वायुसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों 8 अक्टूबर। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है? तो दोस्तों कुर्ग को भारत का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, कला मथुरा से स्टेसिलिंग की पारंपरिक कला है। तो यहाँ पर दोस्तों सांझी आपका राइट है। सांझी कला मथुरा से स्टेसिलिंग की पारंपरिक कला है। बी ऑप्शन आपका राइट है। निम्नलिखित में से 2014 में बनाया गया भारत का 29वां राज्य कौन सा है?
यहाँ पर आपका राइट आंसर है तेलंगाना, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों कर्नाटक राज्य में विधान परिषद है, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसें पृथ्वी के अधिकांश उत्सर्जित को अवशोषित करती हैं जो निचले वायुमंडल को गर्म करती है। किसे अवशोषित करती हैं? अवरक्त विकिरण को। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसें पृथ्वी के अधिकांश उत्सर्जित अवरक्त विकिरण को अवशोषित करती हैं जो निचले वायुमंडल को गर्म करती है। ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वॉलीबॉल निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो नेपाल देश का राष्ट्रीय खेल है। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने प्रसिद्ध पुस्तक the story of my experiments with truth लिखी है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों महात्मा गांधी ने लिखी है। बी ऑप्शन आपका राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। 100 प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही हुआ है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। क्लास को समाप्त करते हैं, अब आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।